हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शालिनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल shaliniz kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूं namkeen Donut की रेसिपी। ये एक बहुत ही करारी बनने वाली इवनिंग स्नैक्स की रेसिपी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे उम्मीद है ये आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन होती है उस पर क्लिक कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरे नए नए वीडियोस एंजॉय कर सकें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
करारी सूजी डोनट बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत होगी। इंग्रेडिएंट लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर किया है, आप चाहें तो वहां जाके भी चेक कर सकते हैं। क्रिस्पी डोनट बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक पैन लिया है और फ्लेम को लो पे रखा है और अब हम सूजी को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। लगातार चलाते हुए हम सूजी को 5 मिनट तक भून लेंगे। बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हल्की सी हम इन्हें भून लेंगे। 5 मिनट हो गए हैं तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1.5 कप के करीब पानी ऐड कर दें और इसे अच्छे से मिक्स करें। इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम इन्हें लो फ्लेम पे कुक होने देंगे कुछ 2 मिनट के लिए। हमारी सूजी अच्छे से मिक्स हो गई है तो अब मैं इसमें डालूंगी 1 टीस्पून के करीब ऑयल। कोई भी तेल आप ऐड करें, कोकोनट ऑयल को छोड़ के आप कोई भी तेल ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। ढक के हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। 7 मिनट हो गए हैं, पैन का ढक्कन हटाएं और हमारी सूजी काफ़ी अच्छे से पक गई है। तो अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसे एक बोल में निकाल लिया है। अभी ये काफ़ी गर्म है, जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो हम इसमें सारी इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे और इसकी एक डो तैयार करेंगे। सूजी हमारी हल्की गर्म है और तो अब मैं इसमें डालूंगी ये उबली हुई आलू जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो इसे क्रश करके भी ऐड कर सकती हैं, बट मैंने इसे कद्दूकस किया है। साथ ही मैं ऐड करी हूँ चाट मसाला, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, कड़ी पत्ता जिसे मैंने चॉप कर लिया है। साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ अदरक की पेस्ट, ज़ीरा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि सारी चीज़ें आपस में काफ़ी अच्छे से मिक्स होके एक डो तैयार हो जाए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑयल, क्योंकि सूजी जो है वो काफ़ी स्टिकी लग रही है तो हाफ टी स्पून के करीब मैंने ऑयल ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स करें। और ये देखिए हमारी स्मूथ डो तैयार हो गई है। तो इसे एक बार फिर से मिक्स कर रही हूँ और अब हम डोनट बनाना शुरू करेंगे। तो मैं आज आपको 2 मेथड बताऊंगी डोनट बनाने की। सबसे पहले मेथड में हम यूज़ करेंगे कुकी कटर। तो एक प्लेट लिया है जिसको मैं ग्रीस कर रही हूँ ऑयल से। इसे अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए और थोड़ी सी पोर्शन लेंगे हम डो से, इसे इस तरीके से राउंड शेप दें और एक बॉल टाइप की तैयार कर लें।
और इसे प्रेस करें। वीडियो में दिखाए गए तरीके से इसे काट लें। बाकी बचे हिस्से हैं उसे निकाल दीजिए। कुकी कटर को हम सावधानी से निकाल देंगे। और ये देखिए, एक राउंड शेप इसने काफ़ी अच्छे से ले लिया है। छोटी कुकी कटर को बीच में डालिए और प्रेस कीजिए। वीडियो में दिखाए गए तरीके से हम इसे फिर से निकाल लेंगे। और ये देखिए, हमारी डोनट रेडी है। और अब मैं आपको बताऊंगी दूसरी मेथड डोनट बनाने की। फिर से मैंने डो से थोड़ी सी पोर्शन ली है और इसे इस तरीके से राउंड शेप देते हुए हम थोड़ी सी प्रेस कर लेंगे और सेंटर में उंगली की मदद से हम इस तरीके से छेद कर लेंगे। और ये देखिए, ये आसानी से डोनट बनके तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम इन्हें डीप फ्राई कर लेते हैं। एक पैन में मैंने तेल गरम कर लिया है और फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है। एक बार में मैं 2 डोनट को ही तलने वाली हूँ, तो 1 मिनट तक इन्हें बिल्कुल टच ना करें। 1 मिनट के बाद हम इन्हें पलट देंगे। 1 मिनट हो गए हैं तो इसे पलट दें और इन्हें उलट पलट के हम गोल्डन ब्राउन कलर की हो जाए तब तक तल लेंगे। ये देखिए, हमारी डोनट्स काफ़ी अच्छे से तल गई है, बहुत ही अच्छी कलर आई है। तो अब मैं इन्हें निकाल ले रही हूँ। काफ़ी करारी और टेस्टी ये बनके तैयार हुई है। आप इसे किसी भी डिप के साथ सर्व कीजिए और गर्मा गर्म ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। और अब मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कितनी करारी बनी है। तो ये देखिए। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।